उसके बाद हम discuss करते हैं, chapter number 4 और 5 जो है ये तो आप लोग का cancel हो गया है, जो chapter number 6 जो है उस पर आ जाते हैं, अब chapter number 6 के जो questions है ना मैं आपको बता देता हूं कि नंबर क्या है उसका, सबसे पहला जो हम question करेंगे वो होगा 6.1 से related है और वो उसकी example है, ये 2015 में आया था, सवाल, मैं आप लोग को इसका number बता देता हूं, 2015 में आपको ये मिल जाएगा, question number 2 का part number 8, question number 2 का part number 8 और ये basically कहीं हट के नहीं आया बाता ये, ये आप लोग की book की example ही है, example number 6, page number 159, उस पे आपको ये example मिल जाएगी, वहाँ पे ये सवाल मौजूद है, तो मैं आप लोग को वो करवा देता हूं, page number 159, हाँ, तो सवाल ये आया वे था, the pth term of an a p is q, and the qth term is p, find the p plus q term, अब a p की बात की गई है, तो बहुत easy concept है इसमें, सबसे पहले सवाल में data का given है, इसको आप इस तरह समझ सकते हो, कि यहाँ पिर में ने तो let किया वेना a first term है, तो आपको let करने की ज़रत नहीं है, given that, pth term जो है a p की, वो q के बाराबर है, और qth term जो है, वो p के बाराबर है, तीक है, यह आपको given है, तीक है, आपको मालूम क्या करना है, मालूम आपको करना है find the p plus q term, यह जो आगे th लगा देते हैं, उसका मतलब simple जैसे आपको nth बोलते है, nth term का मतलब क्या होता है, tn, इसी तरह pth का मतलब क्या हो जागा tp, qth का हो जागा tq, और आपको मालूम क्या करना है, t, p plus q, मतलब p plus q term जो है, वो आपको मालूम करनी है, यहाँ पर, solution पर आजो, आपको पता है, we know that, जो इसका formula होता है, ap का, general term का, a plus n minus 1, d, अब सबसे पहली चीज़ सवाल में है, pth term, तो आप क्या करो, n की जगा p put कर दो, यहाँ पर भी n की जगा p आ जाएगा, आपको बता है, pth term जो है, वो किसके बराबर है, q के बराबर है, तो, t, p की जगा मेंने क्या लिख दिया, q लिख दिया, और यह हो जाएगा, a plus p minus 1, d, इसको आप बोल दो, equation number 1, उसके बाद, दूसी चीज़ लिखी वे qth term, तो आप इसमे, t, q पुट कर दो, मतलब n की जगा पे, आप q पुट कर दो, यहाँ पर भी q आ जाएगा, ठीक है, अब qth term किसके बराबर थी, p के बराबर, तो यहाँ पे p है, इसको आप बोल दो, equation number 2, अब p plus q term मालूम करने के लिए, आपको a पता होना चाहिए, first term, आपको d पता होना चाहिए, common difference, अब वो कैसे बता होगा, आपको equation 1 और equation 2 को solve करना पड़ेगा, किस तरह solve को subtract कर दो, simple, यहाँ पे आप mention कर दो, कि equation 1, minus equation 2, तो simple आप subtract कर दो, equation 1 क्या है, a plus p d, मैं multiply कर रहा हूँ, d को दोनों terms से, minus d, equal to किसके बराबर है, q के बराबर है, equation number 2 क्या है, a plus q d, minus d, equal to p के बराबर है, subtract में सबके sign, चे हो जाते है, a cancel हो जाएगा, अच्छा, d आपस में cancel हो जाएगे, उपर होगा p d, नीचे होगा minus q d, इसी तरह यहाँ पे उपर है q, नीचे है minus p, इन दोनों terms से, आप d common लो, तो पहली term में से p, दीसरी में से q बच जाएगा, और यहाँ पे q minus p है, तो इसका simple concept आप minus common ले लो, जब minus common लोगे, यह p minus q हो जाएगा, next step में, यह आपस में cancel हो जाएगे, यहाँ पे 1 बच जाएगा, तो d की value के आजाएगी, minus 1 के बराबर आजाएगी, जैसे आपके पास d आगया, a निकालना मुश्किल नहीं है, आप simple लिखो, के put d equal to minus 1 in equation number 1, किसी भी equation में आप put कर सकते हो, मैंने equation 1 में put कर लिया, तो equation 1 में, a plus p minus 1, अब d के जगा पुट कर दो यहाँ पे, minus 1 equal to q के बराबर, तो simplify करो यह हो जाएगा, a plus, नहीं, minus को p से multiply करोगे, तो यह minus p हो जाएगा, minus को इस minus 1 से करो, यह positive हो जाएगा, और इस तरफ q है, आप इन दोनों टरम को shift करवादो दूसरी तरफ, तो p positive q positive 1 उदर जाके negative हो जाएगा, यहाँ से आपके बास value आजाएगी, a की, जब आपके बास value आजाए, a की, now, आपने p plus q टरम निकाल नहीं है, तो p plus q टरम क्या होगी, जो general टरम का formula है, a, p का जो होता है, इसमे a, अभी मैंने यह value पुट कर रहा, n की जगा में value पुट करों, p plus q, क्योंकि आपने observe किया था, कि अगर p टरम थी, तो n की जगा मैंने p पुट कर दिया था, q टरम थी, मैंने n की जगा q पुट कर दिया था, तो अगर p plus q टरम होगी, तो मैं n की जगा पे इधर p plus q पुट कर दूँ, अब next step में आप a और d की value पुट कर दो a की value थी p plus q minus 1 और d की value थी minus 1 देखने में लग़र है दोनों cancel हो जेंगे आपस में लेकिन आप step भी show करके दिखा सकते हो p plus q minus 1 यह अपने जगा पे इस minus 1 को p से करो minus p minus 1 को q से करो minus q minus 1 को minus 1 से करो 1 यह cancel हो जाएगा p cancel हो जाएगा और q cancel हो जाएगा तो यहां पे p plus q ट्रम जो है वो किस के बराबर आजाएगी 0 के बराबर आजाएगी तो यह सवाल का solution है जो book में example में ने किया वे लेकिन शायद आपको को step clear ना होता तो मैंने दुबारा यह करवा दी है तो यह आपको pass per में मिल जाएगा यह question 6 का मौजूद था 12.15 हमने कर लिया 16 में कोई नहीं है 17 में कोई नहीं है 18 में कोई नहीं है 19 में question है पहले आप लोग इसको screenshot ले लो 2019 में again example ही आई है आपके पास जो question number है जरा मैं बता देता हूँ आप लोगों को ठीक है question number 5 का part number A है यह लेकिन यह example भी है book की मैं आपको example का number बता देता हूँ example number 9 page number 167 6.2 से पहले आपको example मिल जाएगी example का number भी बता दिया यह भी बता दिया कि किस year में आई थी अब ज़रा देख लेते हैं इसको solve कैसे करना है book से हम question पड़ लेते है तो book में आपको मिल जाएगा the sum of first n terms of n to a p ratio given है ठीक है show that there 9 term are equal है प्रूफ करना है के 9 term इनकी equal है तो ज़रा में हलका सा data बना देता हूँ कि आपको given क्या है यहां पे given that के ratio आपको given है किसका the sum of first n terms of two a piece उनके अच्छा पहले हम कुछ लेट कर लेते हैं क्यूंकि आपके पास दो a p का जिगर गया गया ना तो आपको अलग अलग अन एसाब लेट करना पड़ेगा तो बुग ने इस तरह common difference and sn और sn prime be the sum of two a piece बात की गई है दो a piece की तो उनको differentiate करने के लिए आपने अलग-अलग variable consider की है बसे समझ लो कि हमने बस prime लगा के बताये कि या एक दूसरे से यह difference है तो अब आपको given क्या है given यह है कि sum of first n term sum को हमने किस तरह represent किये sn दूसरी वाली को represent किये sn prime ratio given है कि यह इस ratio में है ratio है 3n plus 31 5n minus 3 यह आपको given है और find क्या करना है basically आपको proof करना है कि जो इन दोनों AP की 9th term जो है वो क्या है आपस में 9th term इनकी equal है यह आपको यहाँ पे proof करना है अब इसको a come up इस तरह कर सकते हो कि simplification के तौर पे आप इसको fraction की form में convert कर दो अपनी असानी के लिए fraction की form में convert कर दिया solution पर आते है भाई इसके we know that क्योंके जिकर किया गया है sum of AP's का तो तरह हम formula consider करते है sum of AP का formula होता है 2a plus n minus 1d यह formula होता है ठीक है अच्छा अब बात की जाती है दो AP's की तो जो पहली AP उसमें ही हो जाएगा दूसरी AP के अंदर prime वाली notation है तो n upon 2 2a prime अच्छा n change नहीं होगा क्योंके लोगने बोले शुरूं की n terms दोनों AP की शुरूं की n terms ली जाएगे AP जितनी भी change हो जाए number of term को आप n से शो कर रहे होते हो तो number of term दोनों की उन्होंने n ही ली है बाकी obviously उनमें first term common difference का फर्क होगा लेकिन जो उनकी number of term है उसको सवाल में उनने बोला वे के n terms बोला वे तो इसलिए n में कुछ changing नहीं की मैंने a और d में changing होगी क्योंकि जायर सी बात है वो दोनों की first term और common difference अलग अलग होगा ठीक है लेकिन n जो है वो आपने number of term लिया वो दोनों में सेम होगे तो आप इन दोनों की value आप इसके अंदर पुट कर दो तो sn की जगा पुट कर दो इसको आप यह तो अगर नाम देना चारे हो a नाम दे दो इसको तो आप पुट कर दो यहाँ पे यह हो जाएगा n upon 2 2a plus n minus 1d divided by n upon 2 2a prime n minus 1d prime और यह बराबर है 3n plus 31 divided by 5n minus 3 पर cancel यह होगा कि यह चीज़ cancel हो रही है बस यह simplification है इसके अंदर बाकि आप as it is copy कर दो इसको इसमें और आप simplification कर नहीं सकते और अब इस जुरुवत भी नहीं है आपको असल में आपको proof करना है कि उनकी जो 9th term है न वो equal है यह नहीं बोला कि sum of 9th term equal है यह आपको proof नहीं करना अगर sum of 9th term होता तो आप यहाँ पर direct n की value 8 put कर देते हैं अभी बात की गई है कि उनकी जो 9th term है sum of 9th नहीं सिर्फ 9th term जो है वो आपको equal proof करनी है तो उसको equal proof करने के लिए इसकी आपको फिलाल जरूरत नहीं है अभी इसकी आपको बाद में दोद पड़ेगी सबसे पहले 9th term को equal proof करने के लिए आपको कुछ और working करनी पड़ेगी और बुक ने mention भी किया है दा रेशो ओफ दे 9th term इस तरह बिख दो यहां तक इसको वन बोल दो अब आप 9 पर आजओ दा रेशो ratio of 9th term ratio of 9th term को आप लिख दो T9 और दूसरे में आप लिख दो T9 यहां पे भी आप लेट कर सकते हो लेकिन SS लेट करने के जरुरत नहीं है वनना फ़स्द होगे बारबर लेट करोगे इसी तरह यहां पे formula भी आप अलग से mention कर सकते हो general term का formula जो AP में हम use करते हैं लेकिन सवाल बढ़ा है तो SS जरुरत नहीं है चाहो तो आप यहां पे लिख दो we know that general term of NAP is TN equal to A plus N minus 1D let TN T9 और T9 prime भी the 9th term of 2 APs करना चाहो तो कर लो लेकिन जब उपर आपने mention कर दी ना कि prime हम use कर रहे है तो यहां पे मामला चल जाएगा पूरा और formula mention करने की भी जरुरत नहीं आप direct put कर दोगे अगर आपने general term में 9th term निकालनी हो बाकि 1st term D आप देखो तीन चीज़े होती है ना A plus N minus 1 D A D और N A D तो आपको नहीं पता N आपको पता सिंपल सी बात है पहली A P की 9th term किस तरह निकालोगे general term में आप N की जगा 9 पुट कर दोगे 9 जैसे general term यह होती है A plus N minus 1 D तो 9th term के लिए आप N की जगा 9 पुट करोगे 9 minus 1 8 के बराबर होता है इसी तरह आप नीचे वाले में बस A प्राइम D प्राइम कर दोगे इसका तरह screenshot ले लो अच्छा उसके बाद यहार इसको थोड़ा simplify कर लो क्योंकि अगर आप इदर देखो यहाँ पे आपको value आप निकाल सकते हो यहाँ से लेकिन यहाँ पे देखो A के साथ भी 2 है नीचे भी 2 आ रहा है तो आप किसी तरह करो कि इनको similar करने के लिए क्योंकि यह चीज़ आपको काम देगी इसका मकसद ही यह था कि आपको यह फाइदा देगी असल चीज तो आपको यह निकालनी थी यह भी निकालनी थी आपको प्रूफ करना है लेकिन सब चीजों से आप फाइदा हासिल करोगे इससे भी आपने फाइदा हासिल करना है तो आप किसी तरह इन दोनों को 2 से मल्टिप्लाइ कर दो और आप बिल्कुल कर सकते हो क्योंकि आप मल्टिप्लाइ डिवाइट कर रहे है उपर भी 2 से मल्टिप्लाइ कर दो तो दोनों उपर 2 से मल्टिप्लाइ हादेंगे और नीचे भी आप 2 से मल्टिप्लाइ कर दो तो आपने numerator, denominator दोनों पर कोई चीज मल्टिप्लाइ की है तो कोई फर्क नहीं पढ़ा बात यह की है जब आप कॉमल लोगे दुबारा यह हट जाएगा अब इसको मैं थ्री वोल लो फिल हाल के लिए अब यह वहां पर कुछ कर लेते हैं देखो अगर आपको यह पूरी चीज फाइंड करनी तो其實 16D तो टुबे प्लस 16 दी जो आपको चाईए और इस पूरी वैल्टी जब आप यहां पर 17 करोगे तो इस पूरी चीज की वैल्य आपको यहां पे मिल जाएगी तो इससे सेम करने के लिए आप यहां पर 17 पुट कर रहे हो तो ठो एन इक्वल bitcoin 17 in 1 जरा देखते जो क्या होता है आप 17 put करो 2 A plus 17 minus 1 16 D इसी तरह नीचे भी 2 A prime 16 D prime और right hand side पे भी आप 17 put कर दो यहाँ भी 17 आ जाएगा यहाँ भी 31 यह तो खर इधर 17 minus 3 3 into 17 क्या हो जाएगा 51 51 plus 31 यह हो जाएगा 82 5 into 17 51 के अदर 34 add करो 51 यह हो जाएगा 85 85 minus 3 82 तो यहाँ पर आप अब अब जर्फ कर रहे हो कि जब आपने 1 के अंदर N के वेले 17 put की तो इस पूरी चीज का आंसर क्या आ रहा है इस पूरी चीज का आंसर आ रहा है 1 के बनाबर तो जैसी यह चीज 1 आ गई तो यहाँ पर यह पूरी चीज यहाँ पर थी आपको इसकी value मालूम करनी थी इसकी value क्या आ गई 1 के बराबर आ गई तो अब आप consider करो equation 2 को equation 2 की left hand side थी यह चीज equation 2 इसके बराबर थी इसकी value आपने मालूम कर ली इसकी help से इसकी value 1 आई है आप यहाँ पर put कर दो जैसी आप put करो next step आप एक और करना वो यह किस T9 प्राइम का आप 1 से multiply करवा दे ना जब 1 से multiply करवाओगे इसको कुछ नहीं होगा ऐसे हो जाएगा और यहाँ से आपका prove हो जाएगा सवाल के जो 9th term है दोनों AP की वो आपस में क्या है equal है तो इतनी लंबी चौड़ी कहानी करने के बाद आपके पास यह प्रूव हो जाएगा क्योंकि जब equal होते हैं तो ratio 1 के बराबर होगा लेकिन आप यहाँ जाके multiply करके भी आप देख सकते हो के दोनों AP की जो 9th term है वो आपस में क्या है equal है तो सबसे बहले आपने इसको simplify किया उसके बाद आपने 9th term का ratio find किया जब आपने find किया तो आपको basically इस चीज़ की value मालूम करनी थी इसकी value आपने कैसे मालूम की आपने यहाँ पे N17 put किया solve किया तो यहाँ पे इस चीज़ की आपको value मिल की 1 उस value को आपने यहाँ पे put कर दिया यह चीज़ आई पर आप उदल ले गए यहाँ से आपने प्रूफ कर लिया कि 9th term का ratio जो है जो 9th term है वापस में क्या है बरावर है तो इस तरीके से book की example है इसके अलावा आपको past 10-11 years में कोई भी ऐसा सवाल नहीं मिलेगा बलकि यह सारे सवाल जो हम book से हट के आई नहीं है ना इसे हट के कोई भी ऐसा सवाल नहीं है जो हम उसको करेंगे इसको ज़रा पहले note कर लो अब ऐसे कुछ एक दो और examples है जिनके chances है मैं आपनों को सासद वो भी करवा देता हूँ अगर आप 6.1 से पहले आजो तो 6.1 के बात को ऐसी example नहीं है बहुत basic सी examples है आप लोगों ट्राय कर लेना खास वर पे example नंबर 5 158 नंबर पे आरिये 158 page नंबर पे तो यह वैसी कोश्चन है जो आपने 6.1 में किये में बहुत easy solution आप लोगो देख लेना example 6 जो है वो तो खेर मेरे करवा दी थी आप लोगो अभी तो बाकि तो कोई खास उसको ट्राय करना चाहो तो कर लो लेकिन वही कॉंसेप्ट जो आपने 6.2 में किया है आपको बेसिक लिखाव है इव दा सम आफ पी ट्रम अफ एन एपी स्क्यू वही सम के पुरे फॉमले में आप एन के जगा पी पुट करना सिंप्लिफाय करना बकाइदा सॉल्फ किया हुए बुक ने मैं आप लोग को अगें वही बात मश्वा दिया था कि जो इंपॉर्टन कोशन का पीडिएफ था उसमें मैंने एक्जेम्पल लिखी थी तो उन एक्जेम्पल को आप ट्राय कर लो काफी है बाकि एक्जेम्पल बुक से लेटेड है बुक में जो कोशन किये हैं तो बार बर करने की क्या ज़रूरत है आप सानी से वो कर सकते हो तो यह चीज मैं आप लोग से वहां पर डिसकस की थी एक सेकंड तो इसलिए आप लग से करने की ज़रत नहीं है जो एक्जेम्पल नमबर सेवन है बिलकुल आपने एक्सराइस में भी किया था मैं बता देता हूं कोंसा कॉशन था वो कॉशन नमबर टैन था तो उसको ददा देख लेना बुक में बड़ा अच्छा नहीं किया है मसला नहीं होगा एक्जेम्पल नमबर एट को आप ट्राय कर लेना को मसला हो पूछ लेना बहुत बह लेकिन जहातर वही है जो आपने बुक में किया मैं कोशन तो आई भूप आप लोग आप लोग नहीं होगा तो 6.3 पर अगर आप आजाओ तो 6.3 में तो खर बहुत एजी एक्जेम्पल्स हैं एक्जेम्पल 3 ट्राय कर लेना स्यदा जदा जदा बाकि ट्राय के जुरत नही है एक्जेम्पल 5 में शू हो सकता है क्योंकि बुक ने बकायदा कॉंसेट पूरा बताया वह यह कॉंसेट आपको पेपर में लिखने के ज़रत नहीं है जो असल सॉलूचन है वो उन्होंने एंड पर गिया था मैं आपको बताया तो किस तरह करना है यह बिल्कुल एक्जेक कीये हैं अब उस पे लग रहा है कम पनाउंट प्रॉफिट जब कमपाउंट प्रॉफिट लगता है तो आपके बाद जीपी बन रही होती है जितने सवाल आप नहीं कि एकसाइज में लिखेंगेद चीआ ढम बात अक्रिशन अब वो जमा रखी है, find the compound amount at the end of 60 है, 6 साल के बाद बताओ, उसकी total amount कितनी थी, लाग उसने invest की थी, लेकिन 6 साल बाद उसकी बताओ, कितनी रकम होगी, तो example number 5, page number 179, data बनाते हैं, सबसे पहले आपको given यहाँ पे क्या है, principal amount जिसको आप P से शो करते हो, principal amount वो होती है, जो invest की, ठीक है, उसके बाद मैंने बताओ, जब compound profit लगता है ना, तो वो GP बनती है, ठीक है, उस GP में ratio आप कैसे निकालते हो, R, वो निकालने का तरीका यह होता है, कि आप यह देखते हो profit हुआ या loss हुआ है, यहाँ पे 5% profit हुआ है, तो आप इसको profit consider करो, मतलब आप add करोगे जब profit होता है, तो आप क्या करते हो, कि 1 के अंदर 5% add कर देते हो, अगर add कर लो, यहाँ पे जैसे एक सवाल था, book में depreciation हो रही थी, 20% depreciate हो रहा है, तो आप 1 में से minus कर देते 20%, जहाँ profit था, आप ने इसके अंदर add कर दिया, अब देखो 1 और यह 1 decimal system है, यह तो percentage symbol है, तो ए एक साथ मतलब इनको एक जैसे system में आप कैसे convert करोगे, percentage से आप decimal system में कैसे आते हो, आप divide कर देते हो, 100 से, ठीक है, तो concept देख लो, अगर profit होगा तो आप 1 में add करते हो, जितने percent profit हो रहा है, अगर loss हो रहा है तो आप 1 में से subtract कर देते हो, subtract करने वाले case से जहाँ तर आपने देखे में, exercise में, एक profit वाला case भी आपने देखा हो है, तो इस सब आपने exercise में किया हो है, still मैं आप लोगों को फिर भी करवा रहा हो है, 5 upon 100 जो है वो 0.05 होता है, उसको अगर आप 1 के अंदर add करो, तो यह हो जाएगा 1.05, तो यह है भई R की value, common ratio, उसके बाद आपको असल इस क्या पता हो नहीं चाहिए, यह जो मैंने सामने लिखा हुए, P, यह शायद मैंने class में बताया, आप लोगों को नहीं बताया, यह principal amount तो होती है, लेकिन इसको आप 1st term consider करते हो, बतलब एक GP बनेगी ना, GP की यह क्या होती है, एक 1st term होती है, तो इसको मैं आपके A लिख जी होती है, compound, profit, इसी तरह investment जब आप करते हो, तो जो आपके principal amount होती है, जो एक लागती है, उसको मैं पी से शो कर रहे होती है, इसी तरह एक future amount होती है, जिसको आप F से शो कर रहे होती है, जो आप find करोगे, तो उसकी terminology में पी उस करते हैं, लेकिन अगर आप लोगों के concept मे end of six years, छे साल के बाद, the compound, compound amount will be the seventh term of a GP, ये reason इसकी आप वो class में बहाँ चलीगी, मैंने detail में आप लोगों को समझायव है, कि छे साल बाद, जो आपके बास amount होगी, वो basically seventh term होगी, जी पी की, अगर 5 साल आथा, तो 5 साल के बाद, जो आपके बास होती, वो six term होती, GP की, तो मैंने class में detail में बताया है, कि जितने साल के बाद वो बोलेंगे, उससे एक ज़्यदा जो है, वो GP की term होती है, concept अगर आपको देखना है, तो आप वहाँ वीडियो देख लो, आपको समझा जा जब four years होंगे तो आप n की value five ले लो, so on and so forth, यह आप देख लेना, अब आप आप आज़ो असल चीज के उपर, कि वो आपको amount निकालनी है, छे साल बाद, तो कैसे निकलेगी, general term को formula consider करो, GP का जो होता है, क्या formula होता है, एक second, ठीक है, सुर्ण मुझे important call आनी है, इसलिए मै इसको जड़ा, silence हडा देता हूँ, यह है general term, किसी भी GP के, अब आप यहाँ पर values पूट कर दो, basically आपको यहाँ पर T7 निकालनी है, मतलब इस GP की जो 7th term होगी न, वो basically total compound amount होगी after 6 years, तो data पूट कर दो यहाँ पर, n की जगा 7 पूट करना है, a यहाँ पर क्या है, 1 lakh, r यहाँ पर 1.05, again n यहाँ पर 7, तो बस एक simplification कर लो, उसके बाद direct calculator में आप solve करोगे इसको, वो यह है कि 7-1 क्या होता है, 6 के बनाबर, तो इस पूरी चीज़ को आप direct calculator में solve करना, book वालों ने तो solve किया वह इसको, और इसका answer क्या निकाला वह है, कि 7th term जो है, वो है, 0,009.56, तो यह है भाई, 6 साल के बाद उसकी amount, तो उसने invest किये थे 1 lakh, और उसको 6 साल बाद कितना profit हुआ, तकरीबन 34,000 उसके profit हुआ है, और अब उसकी compound amount क्या है, 1,34,000, अगर वो बोलते कि यार हमें सिर्फ profit बताओ, ऐसा भी सवाल book में है, तो यह है compound amount, तो 6 साल बाद हो होगी, profit अगर आपको मालूम करना हो, तो इस value में से आप सब्ट्रेक कर दोगे, principal amount, तो आपके पास पताद जल जाएगा, कितना profit हुआ, तो दिखने में आपको लग रहा है, कितना होगा, 34,000 होगा, लेकिन यहाँ पर प्रॉफिट नहीं पूछा हुआ, और उनने compound amount नमबर 9 किया था, मैं बस तोरह सा idea दे दे तो हूँ, इसमें changing क्या होगी, अब इसमें concept यह कि आपने एक ball drop कर रहा हुआ, ठीक है, मैं एक ball drop किये यह, यह मैं बात कर रहा हूँ, example number 4 की, on page number 184, समझ लो concept, बाकी बिल्कुर book के question जैसा है, कि आपके पास एक ball थी, वो आप drop क कर रहे हो, ball जो है, वो always rebound, one half the height it falls, हमेचा half जो है ना, वो दुबारा उठती है, बिल्कुर एंड पर लिखा वा था, नहीं सवाल में लिखा है, कि आपने 64 मीटर की height से drop किये, तो लेट कलो, यह 64 मीटर की height थी, मैंने यहाँ पे drop कर दिया, यह पूरा 64 मीटर था, अब जब फिर half करेगी, 16, फिर नीचे जाएगी, फिर उपर जाएगी, फिर नीचे जाएगी, फिर नीचे जाएगी, फिर उपर जाएगी, करते करते क्या scene है, it is drop from a height, how far has it traveled when it reached the top of the fifth bounce, जो fifth bounce हुआ है ना, उसके top पे वो गई है, तो दो देखते हैं, पहली दफ़ा bounce हुआ, उठी दूसरी दफ़ा bounce हुआ, फिर ball टॉप पे गई, तीसी दफ़ा, चौती दफ़ा, और पांचवी दफ़ा bounce हुआ और वो उठी, तो पांचवी दफ़ा bounce होने के बाद, यह दो पहली दफ़ा bounce हुआ, दूसरी दफ़ा, तीसी दफ़ा, चौती दफ़ा, पांचवी दफ़ा, पांचवी दफ़ा जब उस बॉल ने हिट किया और वो टॉप पे गई है बस यहां तक पॉप पे गई उसके बाद नीचे नहीं गिरी उन्हेंने बुलाए के रीच एड़ टॉप ऑफ फिफ बाउंस के बाद टॉप पे चली गिए अब हमें बताओ कि यहां से लेके करते करते यहां तक उसने कितना डिस्टन्स ट्राइवल किया है यह पुरा सवाल है तो यह बिल्कुल उसी टैक का जो कोचे नमर नाइन आप ने किया था उसमें तो पता नहीं नौवी दफ़ा बहुत बड़ा सवाल था वो तो खे तो अब इसमें अगेन मैंने वहां पे दो सिरीज मैं पेसे बनाई थी ओक फॉल सीरीज थी एक राइस सीरीज थी है जा तो गिर रही है बाल या ऊठ रही है तो यहां पे दोनौ चीजेजें बराबर है कहने का मतलब एक दवा गरिये दूसरी दफा तीसरी दफा पांचवी दफा, बॉल पांच दफा नीचे गिरी है उठी क क्ठीकश सबस्क्राइब सब्सक्राइब होगी राइजिंग सीरीज अच्छा जीपी कैसे बनेगी सिंपल सा कॉंसेप्ट है भाई 64 दूसी दफा जब पहली दफा गिरी यह तो 64 हाइट से गिरी थी न फिर यहां पे गई अब जब गिरेगी तो 32 की हाइट से गिरेगी तो जीपी क्या बन रही है 64 प्लस 32 प्लस 16 अब तो कितनी ट्रम तक जाना है आपको फिफ ट्रम तक जाना है चाहो तो सारी ट्रम मेंशन कर दो क्यूंकि इसके बाद 16 के बाद 8 होगा उसके बाद 4 होगा चाहो तो मेंशन कर दो इसके बाद उसके बाद आप जीपी का फॉर्मा लगा देना लेकिन ऐसे भी rise की बात करो तो rise में भी यह concept होगा rise में आप start कहां से करोगे rise का start होगा 32 से क्योंकि जब पहली दफा ball rise किया है तो वो कितनी height पे गई थी 32 पे गई थी ठीक है तो rise में सबसे पहली drum किया होगी 32 यह rise करगी फिर वो गुरी अब वो दुबारा rise कितना करेगी 16 करेगी मतलब पहले दफार 32 किया था अब half length पे वो करेगी तो आप 16 करेगी उसके बाद वो 8 करेगी अब 2 फिफ ट्रम पांचवी दफा जब वो टॉप पे जाएगी राइज जाएगी लिखना चाहो तो लिख देना 8 के बाद 4 होगा फिर उसके बाद 2 होगा अब इस सवाल के करने के दो तरीके हैं मतलब जैसे आपने question number 9 किया था ना वैसी data आपने बनाया fall और rise आपने किया अब दो तरीके हैं या तो आप सब 5 ट्रम को mention करो और proper उनको जैसे आप add करते हो ना वैसे आप add कर दो इसमें कोई शर्द नहीं कि आपने GP का formula ही use करने है क्योंकि पांस ट्रम मैं आप असानी से उनको add कर सकते हो लेकिन इसका अच्छा तरीका यह होगा कि आप GP का formula लगा दो और अगर आप रेशो देखो तो वन अपॉन टू है इसके अंदर इसमें फर्क यह कि इसमें एन फाइफ है इसमें भी रेशो वन अपॉन टू है बस फर्क यह कि इसकी फर्स ट्रम क्या है 32 के बराबर है तो जो मैंने GP के सम का formula आपनों को बताया है वह ना कर देना तो आपको बता चल जाएगा बॉल यहां से लेकर यहां तक टोटल बॉल ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है मजीद अगर आपने सा कॉंसेट देखेना तो कोशन नमर नाइन जो है एक्सरसाइस का उसको आप देख लो आपको मजीद यह बात क्लेर हो जाएगी ठीक है अथा उसके बाद example number five भी आ सकती है लेकिन concept वही है मैंने आपको बताया था और बुक में solution भी किया है यह बिल्कुल वही कोशन है जो मैंने आपको 6.5 में question number one का part number nine करवाया था बिल्कुल उसी तरह करोगे इसी तरह कोशन number five का part number two जो है बिल्कुल उसी तरह करोगे इसमें concept book में बिल्कुल अच्छे तरीके देफाइन किया वह जो मैंने आप लोगो क्लास में बताया था कि सबसे पहले आप यहां पर two common लोगे two common लेने के बाद nine से multiply divide करोगे फिर वह आप अंदर nine को सब को break कर रहे हो 10-100-1 बिल्कुल मैंने exact यह जो मैंने आप लोगो को reference दीन exercise के detail में मैंने समझा कि आप लोगों के solve कर वाए वे थे तो अगर आपको example number five समझ नहीं है तो आप 6.5 में question number one का पार्ट nine समझ लो आपको जुर्रत नहीं पड़ेगी आपको यह example असानी से समझ आजेगी क्योंके seven आजाए six आजाए five आजाए two आजाए कुछ भी आजाए concept same ही रहेगा ठीक है तो यह reference में आपको दे दिए six point five cover हो जाएगी six point six six point seven जो ही तो obviously cancel होगी है और six point eight जो है उसकी जो आप ही तो को मसला नहीं जब आपने exercise कर ली बिल्कुल उसी के pattern पर और उने examples दी है तो six point eight से पहले जितने examples उनको छोड़ दो करने के ज़रत नहीं जो मैंने आप लोंको यहाँ पर समझाई है जो मैंने पीडिएफ में दिया है उन examples लो करो that's it बागी करने के ज़रत नहीं तो six chapter है ना वो हमारा खतम हो गया मैंने past papers आप लोंको करवा दिये जो past paper में examples से वो करवा दी है जो example मुझे लगतादा आ सकती है यह वाली जिस type की थी यह थी यह मैंने आप लोंको समझा दी है तो chapter number six जो हो हमारा complete हो गया तो one से लेके six तक हमने complete कर लिये इंशाला next video में